Hello students, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम H P L T commission की तैयारी कर रहे हैं और एल टी कमीशन से संबंधित जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए, हमारा पहला प्रश्न है यहाँ पर, भाषा की अभिव्यक्ति के कौन-कौन से रूप हैं? तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, मौखिक, लिखित, मौखिक या लिखित, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, मौखिक और लिखित यहाँ पर सही हो जाएगा। और स्टूडेंट्स साथ साथ में आपको भी अपना टेस्ट लगाते रहना है और देखना है कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानक हिंदी किस बोली से विकसित हुई है? तो देखिए यहाँ पर आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, ब्रजभाषा, खड़ी बोली, पहाड़ी या फिर अवधी। तो मानक हिंदी किस बोली से विकसित हुई है? तो ऑप्शन नंबर बी, खड़ी बोली से। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में किस भाषा को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है? तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, हिंदी। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो देखिए हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है ग्यारह। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण शब्द का संधि विच्छेद कौन सा है? तो देखिए फाइव का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, सॉरी, परिधन आवरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह शब्दांश जो शब्द के पहले जुड़कर अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो देखिए इसका सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कमल के समान नयन, इसमें कौन सा समास है? तो देखिए इसमें जो समास है वो है कर्मधारय समास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा अव्ययीभाव समास है? तो देखिए अव्ययीभाव समास किसमें है? तो एट का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, समय के अनुसार। नेक्स्ट है, आजन्म शब्द का समास विग्रह क्या है? तो आजन्म का यहाँ पर समास विग्रह है जीवन पर्यंत। नेक्स्ट है, शब्द की परिभाषा क्या है? हमें बताना है कि शब्द की क्या परिभाषा है। तो शब्द भाषा की स्वतंत्र और अर्थवान इकाई है। ऑप्शन नंबर यहाँ ए यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए इलेवन है हमारे पास क्वेश्चन, स्रोत की दृष्टि से शब्दों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो हमें बताना है कि स्रोत की दृष्टि से शब्दों को कितने भागों में बांटा जा सकता है। तो दिए हैं आपके पास ऑप्शन जैसे चार, सात, दस या फिर पाँच। तो इलेवन का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, चार भागों में। नेक्स्ट है, जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में ज्यों के त्यों आ गए हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं हम तत्सम शब्द। नेक्स्ट है, निम्न में से एक तत्सम शब्द छांट कर बताइए। तो हमें तत्सम शब्द जो यहाँ पर बताना है, तो थर्टीन का यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर डी, घोटक।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? कौन सा शब्द है जो तुर्की भाषा का है? तो ये है कैंची। नेक्स्ट है, विकारी शब्द होते हैं। तो विकारी शब्द क्या होते हैं? तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। नेक्स्ट है, संज्ञा के कितने भेद हैं? संज्ञा के कितने भेद हैं? तो ऑप्शन नंबर ए तीन भेद हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कौन सा शब्द है जो स्त्रीलिंग यहाँ पर नहीं है? तो दर्द। नेक्स्ट है, हिंदी में वचन कितने होते हैं? हिंदी में वचन कितने होते हैं? तो यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा वो आएगा दो। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सी भाववाचक संज्ञा है? कौन सी यहाँ पर भाववाचक संज्ञा है? तो ये है मित्रता। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश को हानि जयचंदों से होती है, रेखांकित में संज्ञा कौन सी है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए जातिवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्ता के लिंग का पता न होने पर क्रिया होती है। अगर हमें कर्ता के लिंग का पता न हो तो वहाँ पर कौन सी क्रिया होती है? तो देखिए ट्वेंटी वन का आएगा यहाँ पर पुल्लिंग। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? निम्न में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो देखिए ट्वेंटी टू का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी ठंडाई। नेक्स्ट है, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक क्या है? तो गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक है संप्रदान कारक। नेक्स्ट है, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो ट्वेंटी फोर का आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, छह प्रकार के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें क्या चाहिए रेखांकित का सर्वनाम भेद क्या है? तो देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, प्रश्नवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें विशेषण कौन सा है? तो देखिए ट्वेंटी सिक्स का आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, परिमाणवाचक। नेक्स्ट है, नल बूंद बूंद टपक रहा है, वाक्य में रेखांकित क्या है? तो ट्वेंटी फाइव सॉरी ट्वेंटी सेवन का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, क्रिया विशेषण। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुमित सो रहा है, सुमित सो रहा है तो वाक्य में क्रिया का भेद क्या है? तो देखिए ट्वेंटी एट का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, अकर्मक। नेक्स्ट है, कर्तृवाच्य में क्रिया संबंध होता है, तो ट्वेंटी नाइन का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्ता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी क्रिया द्विकर्मक नहीं है?
कौन सी क्रिया द्विकर्मक नहीं है? तो थर्टी का यहाँ पर राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, माँ नौकर से भोजन बनवाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझसे यह काम नहीं हो सकता, इसमें वाच्य कौन सा है? मुझसे यह काम नहीं हो सकता में वाच्य है, तो थर्टी वन का जो राइट, राइट ऑप्शन होगा यहाँ पर वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कर्मवाच्य। नेक्स्ट है, मुझसे हंसा नहीं जाता, इसमें वाच्य कौन सा है? मुझसे हंसा नहीं जाता, इसमें वाच्य कौन सा है? तो भाववाच्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए थर्टी थ्री क्वेश्चन है हमारे पास, निम्न में से कौन सा वाक्य कर्मवाच्य का नहीं है? तो थर्टी थ्री का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, पक्षी आकाश में उड़ते हैं। नेक्स्ट है, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए, तीन प्रकार के। नेक्स्ट है, अवयव के भेद होते हैं, तो अवयव के कितने भेद होते हैं? तो ये होते हैं चार भेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न वाक्य किस अवयव से पूरा होगा? ये जो वाक्य यहाँ पर दिया है ये किस अवयव से यहाँ पर पूरा होगा? तो ये होगा आज धन के बिना कोई नहीं पूछता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोहन बाजार की ओर गया है, वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? तो देखिए की और यहाँ पर रेखांकित शब्द है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर विशेषण। ये रेखांकित शब्द है विशेषण। नेक्स्ट है, मैं जल्दी जाऊंगा ताकि आराम कर सकूं। मैं जल्दी जाऊंगा ताकि आराम कर सकूं, वाक्य में रेखांकित क्या है? ये जो रेखांकित शब्द है ये कौन सा यहाँ पर है? तो थर्टी एट का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर समुच्चय बोधक। नेक्स्ट है, जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो क्रिया विशेषण। नेक्स्ट है, मदन तेजी से दौड़ा, वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रकार बताइए। मदन तेजी से दौड़ा तो वाक्य में विशेषण, क्रिया विशेषण का हमें प्रकार बताना है, तो कौन सा प्रकार है? तो इसका राइट आंसर आएगा रीतिवाचक। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द अज शब्द का अर्थ नहीं है? कौन सा शब्द अज शब्द का अर्थ नहीं है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं और फोर्टी वन का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा अनजान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा कर शब्द का अर्थ नहीं है? तो देखिए फोर्टी टू का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्म। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विलोम युग्म ठीक है? कौन सा यहाँ पर विलोम युग, युग्म जो है तो ठीक है, तो फोर्टी थ्री का जो यहाँ पर आएगा अपव्यय और मितव्यय। नेक्स्ट है, अज्ञेय शब्द के लिए एक वाक्यांश क्या है? अज्ञेय शब्द के लिए एक वाक्य, एक वाक्यांश क्या है? तो फोर्टी फोर का यहाँ पर राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसे जाना ना जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न वाक्य को उचित मुहावरा लगाकर पूरा कीजिए। तो परस्पर विरोधी दलों का सहारा लेना, परस्पर विरोधी दलों का सहारा लेना। तो 45 का आएगा यहाँ पर अपने पांवों पर कुल्हाड़ी मारना। नेक्स्ट है माथा ठनकना। माथा ठनकना का यहाँ पर हमें अर्थ बताना है, मुहावरे का अर्थ। माथा ठनकना तो 46 का यहाँ पर आएगा ऑप्शन नंबर सी शक होना। नेक्स्ट है गागर में सागर। गागर में सागर संक्षेप में गहरी बात कहना, संक्षेप में गहरी बात कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा मुहावरा नहीं है? निम्न में से कौन सा यहाँ पर मुहावरा नहीं है? तो 48 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, दूर के ढोल सुहावने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी लोकोक्ति नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी लोकोक्ति नहीं है? तो सिर ओखली में देना। नेक्स्ट है, खोदा पहाड़ निकली चूहिया लोकोक्ति का अर्थ यहाँ पर क्या है? खोदा पहाड़ निकली चूहिया लोकोक्ति का अर्थ यहाँ पर हमें बताना है कि क्या है। तो परिश्रम अधिक और फल कम। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे 50 क्वेश्चन और इसमें जो है तो ग्रामर के ही क्वेश्चन दिए गए थे और आपको बताना है कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.